जांजगीर जिले में सड़क पर मवेशियों के बैठे रहने से राहगीरों को आवागमन की समस्या बनी रहती है। इस मुद्दे को लेकर नेता प्रतिपक्ष नारायण चंदेल ने जिला प्रशासन को शिकायत किया था और चेतावनी दी थी कि अगर सड़क पर इसी तरह मवेशी बैठे रहेंगे तो उन्हें सरकारी दफ्तरों में छोड़ा जाएगा। नेता प्रतिपक्ष द्वारा की गई शिकायत पर कोई कार्रवाई न होता देख जिला भाजपा के प्रतिनिधि दल आंदोलन करते हुए कचहरी चौक से नारेबाजी कर एसडीएम ऑफिस पहुँच गए। धरना स्थल पर भाजपा कार्यकर्ता और पुलिस बल के साथ झूमा झटकी भी हुई। भाजपा कार्यकर्ताओं ने मवेशियों को एसडीएम दफ्तर के अंदर ले जाने की कोशिश करते रहे, फिर उसे उसके बाद एसडीएम को ज्ञापन सौंपा गया। नेता प्रतिपक्ष नारायण चंदेल ने कहा कि गौठान होने के बावजूद मवेशी सड़कों पर घूम रहे हैं तो गौठान किस लिए बनाए गए हैं? गौठान पर सरकार अपनी जिम्मेदारी तय करे।
पशु हैं, गौ माताएँ हैं, वो सब सड़कों पर हैं, चाहे वो जिला मुख्यालय हो, चापानगर हो, नवागढ़ हो, पूरे क्षेत्र में आप कहीं भी चले जाइए, इन पशुओं को गौठान तक ले जाने के लिए सरकार ने कोई प्रयास नहीं किया। अच्छा, हम पूछते हैं कि गौठान बनाया किस लिए है? आदमी को रखने के लिए बनाया है क्या?
एसडीएम ज्ञानेंद्र सिंह ने बताया कि शिकायत पर कार्रवाई की जा रही है और आवारा पशुओं को जल्द ही गौठानों तक पहुँचा दिया जाएगा।
आशुतोष गोस्वामी जी भारतीय जनता पार्टी के नगर मंडल अध्यक्ष हैं। उनके द्वारा दिनांक 6 सितंबर को एक आवेदन प्रस्तुत किया गया था। उनके द्वारा उल्लेख किया गया था कि तीन बजे कचहरी चौक में धरना प्रदर्शन करके एसडीएम ऑफिस तक एक पैदल मार्च वो करेंगे। उनके दो तीन उसमें मुद्दे उन्होंने उल्लेखित किए थे, एक नगरीय क्षेत्रों की सड़कों की मरम्मत के संबंध में और त्वरित रूप से जो आवारा जो मवेशी हैं उनको अलग अलग जगहों पर शिफ्टिंग करने के लिए। तो उसमें उनसे बात भी हुई है और त्वरित उसमें कार्यवाहियाँ भी चल रही हैं। नगर पालिका की टीम भी लगी हुई है और यथासंभव मरम्मत का कार्य भी पूर्ण कर लिया जाएगा।
मवेशियों को एसडीएम दफ्तर ले जाने वाले इस आंदोलन में राज्यपाल के नाम एसडीएम को ज्ञापन सौंपा गया। नेता प्रतिपक्ष नारायण चंदेल, भाजपा जिला अध्यक्ष गुलाब सिंह चंदेल, जिला पंचायत के पूर्व सदस्य नरेंद्र कौशिक सहित बड़ी संख्या में भाजपा कार्यकर्ता और नेता मौजूद रहे।